हेलो व्यूअर्स, आप सभी का Tastyvegrecipe में बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाएंगे हम kadhi pakora की रेसिपी, जिसमें जो पकौड़े हैं ना वो बिल्कुल सॉफ्ट बन के रेडी होंगे और हमारी kadhi भी एकदम गाढ़ी बनेगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो kadhi pakora बनाने के लिए सबसे पहले हम पकौड़े का बैटर रेडी करेंगे यहाँ पे, जिसमें मैंने लिया है आधा कप बेसन, एक चौथाई चम्मच इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार, चुटकी भर हींग डाल देंगे और फिर इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और एकदम गाढ़ा बैटर बनाकर रेडी कर लेंगे। पानी अगर ज़्यादा ऐड कर देंगे ना यहाँ पे तो एकदम पतला घोल रेडी होगा और उससे हमारे पकौड़े ज़रा भी अच्छे नहीं बनेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर दीजिए और बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए कम से कम दो मिनट के लिए। इस तरीके से फेंटने से ना हमारे पकौड़े बिल्कुल सॉफ्ट बन के रेडी होंगे। लेकिन आप दो मिनट तक अपना हाथ इस तरीके से नहीं चलाना चाहते ना तो चुटकी भर बेकिंग सोडा ऐड कर लीजिए, बस उससे भी पकौड़े एकदम सॉफ्ट बनकर रेडी होते हैं। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है कढ़ाई में और चम्मच की सहायता से पकौड़े हम इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो हाथ से भी पकौड़े डाल सकते हैं इसमें फ्राई करने के लिए, बट अगर आपको तेल से डर लगता है ना तो चम्मच यूज़ कीजिए, बेस्ट रहेगा वही। उसके बाद हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। पकौड़ों को देखकर ही पता चलता है कि कितने सॉफ्ट और फ्लफी बनकर रेडी हुए हैं। हमारे पकौड़े बनकर रेडी हैं, उन्हें मैंने साइड में रख लिया है एक प्लेट में निकाल कर। खाना बनाकर रेडी होने के बाद जब इतने सारे बर्तन हम सिंक में देखते हैं ना, उसे देखकर तो सच में दिमाग ही ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए जो बोल मैंने यूज़ किया था ना पकौड़े का बैटर बनाने के लिए, उसी बोल में हम kadhi का भी बैटर बना लेंगे। और इसे बनाने के लिए इसमें दही ले लिया है, साथ में इसमें बेसन ऐड कर दिया है दो बड़े चम्मच, हल्दी डाल देंगे, नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार और मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे और फिर से मिक्स कर लेंगे एक बार। अगर इस स्टेप को आपको और थोड़ा आसान करना है ना तो दही, बेसन, पानी, हल्दी, नमक सबको मिक्सर में डाल दीजिए और ग्राइंड कर लीजिए, चुटकियों में काम हो जाएगा। तो दही और बेसन अच्छे से मिक्स हो गया है फाइनली हमारा। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच तेल। इसमें हम ऐड करेंगे मेथी दाना, एक चम्मच राई के दाने, और जैसे ही राई चटकने लगे ना इसमें हम ऐड करेंगे मिर्च। इसमें मैंने हरी और लाल दोनों मिर्च का इस्तेमाल किया है। कड़ी पत्ता ऐड कर लेंगे, इन सबको मिक्स कर लेंगे हम। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो रखिएगा ताकि हमारे जो कड़ी पत्ता और मिर्च वगैरह है वो जल ना जाए। चुटकी भर हींग ऐड कर देंगे इसमें। और फिर हमने जो बेसन और दही का बैटर रेडी किया था ना वो ऐड करेंगे। तो एक हाथ से बेसन ऐड कीजिए और दूसरे हाथ से कंटिन्यूसली इसे स्टर करते रहिए। अगर आप कंटिन्यूसली इसे स्टर नहीं करेंगे ना तो हमारी जो दही है ना वो फट जाएगी और इतना जो मेहनत हमने किया है वो पूरा बेकार हो जाएगा।
जब हम दही और बेसन का घोल ऐड करेंगे ना, वो टाइम पे भी गैस का फ्लेम एकदम लो ही रहना चाहिए। तो अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं मुझे इस तरीके से चलाते हुए। हमारा घोल जो है उसमें उबाल भी आ गया है, इसका रंग भी बदल गया है, एकदम येलो कलर का हो गया है डार्क। इसमें मैं आधा कप पानी और ऐड कर लूँगी और इसे 10 मिनट के लिए पका लेंगे ढककर। 10 मिनट बाद इसके अंदर हम अपने पकौड़ाज ऐड कर लेंगे। वैसे तो हमने नमक ऐड किया था घोल में, बट फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है शायद थोड़ा कम पड़ेगा, इसलिए हम थोड़ा नमक भी ऐड कर लेंगे और फिर इसे हम ढककर पका लेंगे पाँच मिनट के लिए। तब तक हमारा जो पकौड़ा है ना वो अच्छे से रस पी लेगा और एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। वैसे तो हमारा कढ़ी पकौड़ा तैयार है, बट फिर भी इसमें और ज़्यादा स्पाइस ऐड करने के लिए मैं इसमें तड़का ऐड करूँगी। तड़के के लिए यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है, जिसमें ऐड करेंगे जीरा। जैसे ही जीरा चटक जाए इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक का पेस्ट। अगर आपके पास अदरक का पेस्ट नहीं है तो अदरक को कूट कर भी ऐड कर सकते हैं इसमें। बहुत ही अच्छा रंग देने के लिए इसमें मैं डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर हम ये तड़का ऐड करेंगे हमारे कढ़ी के ऊपर और फिर लास्ट में इसमें गार्निश कर दीजिए कटे हुए हरे धनिए के साथ। तो कैसी लगी आपको रेसिपी? आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे और अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसे बनाकर एंजॉय कर पाएँ। और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, साथ ही bell icon को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.